हमारे साथ रवींद्र वायकर जी हैं जो कि सुशेना के उमिद्वार हैं उत्तर पस्चिम लोग सभा सीट से सर किन मुद्दों को लेकर आप जनता की बीद जाएंगे आप पर पार्टी ने भरोसा जताया है आप तीन बार के विधायक चार बार के नगर सेवक वरिश नेता औ अब हो इंटर्न लgrassi ने त्निक वादा खंडऄ उपर वेट करना वोट केंने ट्राफिक जामियाने एर ट्राफिक हो जाती है तो उप रस्म आहे ंज्यस पर लाशन चार कीलोमेटर के आपना जो फनेल है उस फनेल के अंदर भी जो बिल्डिंग लोगों को हाई राइज जो बनाना है वो नहीं बना सकते है गुंपा मेरे पास दो है अंदेरी गुंपा है जोगेश्वरी गुंपा है उनका प्रश्चना है उनके आजु बाजु के जोपड़ पट्टी को डेवलप करने का प्रश्चन है और एयरपोड के बाजु में जोपड़ पट्टी है तो हम ऐसी एयर ट्राफिक होती है तो उस एयर ट्राफिक के लिए उदर के जोपड़ पट्टी वाले को अच्छे से मकान दिये जाएंगे तो वहां भी दो वे बन सकते तो मुंबई की जो एयरपोड़ करना चाहिए वह अभी तक क्यों ने बोला गया मुझे मैं समझता नहीं जैसा मराडी का मुद्धा हो मराडी को अभिजाद भाशागाप अराडी का दर्शा देने के लिए हम लोग जखट रहे हैं 2012 में पत्रवार करा विदान सब्सक्राइब में बात कर रहा हूं मगर अब आपके सामने चुनाओ लड़ रहे हैं मामला यह फसरा है कि उनकी पिता जी आपके साथ है और बेटा दूसरी पार्टी में कि दृखो हैसे उस सारे परिवार हैं देश में कि जिनकी माँ सामने हैं बेटा अलग है प्ता जी सीट से ईच्छुक थे और आज वो आप ही के पार्टी में जूड़ गए अब आपके ही सहकर्मी बन गए उनके आने से कितना फर्क पड़ेगा बहुत अच्छा फर्क पड़ेगा उत्तरभावतियों जो ओट से तो ज्यादा ज्यादा खिचने का उनके उनके रिलेशन अगरे होए तो आप फाइदा रहेगा और अब बोलते हैं कि बबा इतने सारे उमीदार होते हैं कि जिनको हमें तिकिट देना चाहिए तो उसमें से स्रेष्टी जो होते हैं वो चुनते हैं कि बबाब कौन ज़्यादा जित के आ सकता है तो उसी को तिकिट में जाते हैं मातोश्री यानि उद्धो ठाकरे आदित ठाकरे के रडार पर आप हैं क्योंकि आप वो विधायक हैं जो सबसे आखिर में एक नाशिंदे के साथ गए थे और मुंबई से विधायक हैं आप तो एक नाराज़गी अईसा राडार के दर बैठाय मुझे मालूम नहीं है आपको मालूम होगा तो बता दीजे रवींद्र वायकर जो कि उत्तर पस्ची में लोकसभा सीट से सीशेना के उमिद्वार हैं महायूती के उमिद्वार हैं और कह रहे हैं कि अगर मैदान में लड़ रहे हैं तो वो जीत कर भी आएंगे